अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे Kalyani Biryani। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। और ये बिरयानी बनाएंगे हम एक किलो चावल की। इसके लिए लेंगे हम एक किलो गोश्त। इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट दो टेबलस्पून, लाल मिर्च पाउडर लेंगे तीन टेबलस्पून, मिर्च नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ले सकते। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून नमक, बारीक कटा हुआ कोतमीर पुदीना ऐड कर लेंगे, एक नींबू का रस, 300 ग्राम दही ऐड करेंगे, बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे, दस लेंगे हरी मिर्च और चार मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर, गरम मसाला पाउडर एक टेबलस्पून। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिला लेने के बाद में अब हम इसको रख देंगे लगभग आधे घंटे के लिए। और जब तक कि मटन मैरिनेट होगा हम प्याज तल लेंगे। प्रेशर कुकर में कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे प्याज फ्राई करने के लिए। 200 सौ एम एल कुकिंग ऑयल है ये। आठ मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज ऐड कर लेंगे। तो इसमें जो है प्याज का इस्तेमाल ज़्यादा होता ये बिरयानी में, इसी वजह से हम आठ मीडियम साइज़ की प्याज लेंगे। और प्याज को अच्छे से बारीक कट की हुई ऑयल गर्म होने के बाद में ऐड कर लेंगे। और प्याज को फ्राई करना है मीडियम हीट पे। प्याज का बादामी कलर आने तक इसको फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए, ये जो प्याज है अब बिल्कुल रेडी है, बादामी कलर में आ गई। इसको अब हम बिल्कुल थोड़ी सी निकालेंगे। ये देखिए जितनी कि मैं निकाली आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये दम पे डालने के लिए हम निकाल कर रख लेंगे और बाकी की जो प्याज है वो हम प्रेशर कुकर में ही छोड़ देंगे। प्याज तले जाने के बाद में हम अखनी के लिए जितना ऑयल होना है उतना ऑयल प्रेशर कुकर में छोड़ देंगे और बाकी का हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए ज़रूरत के हिसाब से प्रेशर कुकर में ऑयल छोड़ देना है और प्याज भी हम इसी में छोड़ देंगे। और इसके बाद में अब इसमें मैरिनेट किया हुआ गोश्त ऐड कर लेंगे। तो तली हुई प्याज जो है बिल्कुल थोड़ी सी लेना है दम पे डालने के लिए, बाकी की प्याज हम अखनी के साथ में ही ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए इसको अच्छे से मिला लेना है और इसके बाद में अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। एक गिलास पानी ऐड करना है इसमें गोश्त गलाने के लिए। अब ये गोश्त को हम प्रेशर कुक होने के लिए रख देंगे। तो इसके लिए सबसे पहले अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे।
और इसके बाद में अब हम इसको प्रेशर कुक होने के लिए रख देंगे। मीडियम हीट पे सात से आठ सीटी होने तक इसको प्रेशर कुक कर लेंगे। गोश्त अच्छे से गला लेना है। तो गोश्त जैसे ही अच्छे से गल जाएगा, हम फ्लेम ऑफ़ करेंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल लेंगे। तो प्रेशर कुकर का ढक्कन निकालने के बाद में हम फिर से फ्लेम ऑन करेंगे और इसके बाद में इसको दो से तीन मिनट के लिए मीडियम हीट पे भून लेना है। तो टमाटर जो है अच्छे से भुने जाएँगे, इसी वजह से इसको भून लेना है। तो दो मिनट के बाद में हम फ्लेम ऑफ़ करके रख देंगे। अखनी रेडी हो जाने के बाद में अब हम लेंगे चावल। यह है सोना मसूरी राइस एक किलो। तो इसको हम पहले धोकर आधे घंटे के लिए भीगने के लिए रख देंगे। और इसके बाद में हम चावल पकाने के लिए अधन रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए लेंगे हम पानी और इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ कोतमीर पुदीना, हरी मिर्च और थोड़ा सा साबित गरम मसाला। नमक ऐड कर लेंगे हम दो टेबल स्पून। तो साबित गरम मसाले में लेना है दालचीनी, लौंग, इलायची, शाहजीरा और थोड़ा सा कुकिंग ऑयल। अब हम इसको ढक्कन से कवर करेंगे और इसके बाद में फ्लेम ऑन करके हाई हीट पे ये अधन को पकने के लिए रख देंगे। जब इसमें अच्छे से उबाल यानी कि जब ये अधन अच्छे से पकेगा, इसमें हम चावल ऐड कर लेंगे। तो भीगे हुए सोना मसूरी चावल ऐड करना है इसमें। अब इसको पकाएँगे हाई हीट पे और अगर आप लोग चाहे तो इसको बासमती राइस के साथ में भी बना ले सकते। अब ये चावलों को पकाएँगे हम हाई हीट पे। अच्छे से पका लेना है, एटी टू नाइन्टी परसेंट तक इसको अच्छे से पका लेंगे हम। या फिर अपने हिसाब से जिस तरह से ये चावल खाना पसंद करते उस हिसाब से भी हम निथार ले सकते। तो ये देखिए इस तरह से पहले हम चेक कर लेंगे निथारने से पहले कि ये निथारने के लायक हुए या नहीं। अब हम फ्लेम ऑफ़ कर लेंगे। फ्लेम ऑफ़ कर लेने के बाद में इसमें से थोड़ा सा अधन का पानी निकाल लेंगे। तो यही अधन के पानी में हम थोड़ा सा फूड कलर ऐड करेंगे और दम पे डालेंगे। तो ये देखिए चावलों को तो हमने निथार के रख लिया है। अब हम इसमें से थोड़े से चावल निकाल कर रख लेंगे, यानी कि इसमें के जो पके हुए चावल है आधे निकाल लेंगे और आधे भगोने में ही छोड़ देंगे। इस तरह से अब हम ये जो आधे चावल है इसके ऊपर से पकी हुई अखनी ऐड कर लेंगे। पकी हुई अखनी ऐड करने के बाद में अच्छे से चारों तरफ़ से फैला देंगे अखनी को इस तरह से, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। अच्छे से बराबर कर लेने के बाद में अब हम इसके ऊपर बाकी के जो चावल निकाले थे वो ऐड कर लेंगे।
चावलों को अच्छे से बराबर कर लेंगे। अब इसके ऊपर से थोड़ी सी तली हुई प्याज जो निकाल लिए थे, वो ऐड करेंगे, पूरी ऐड कर लेना है। ये वही कुकिंग ऑयल है जो हमने प्याज को फ्राई करके निकाल लिया था। थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। और ये वही पींच है, यानी कि जो अधन का पानी चावल पकाए सो। इसमें थोड़ा सा फ़ूड कलर ऐड कर लेना है और इसके बाद में इस तरह से हम फैला कर डाल देंगे ये। इसके बाद में ढक्कन से कवर करके इसको हम लो फ्लेम पे दम पे रख देंगे। 20 से 25 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे दम पे रखना है। तो 20 से 25 मिनट में ही ये जो Kalyani Biryani है अच्छे से दम हो जाएगी। और जब 20 से 25 मिनट हो जाएंगे हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसके ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा हुआ कोतमीर ऐड कर लेंगे। अब ये Kalyani Biryani बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। अगर आप लोग चाहें तो इसको चिकन और बासमती राइस के साथ में भी बना सकते। ज़रूर ट्राई करके देखिए आप लोग इस रेसिपी को। और इसको सर्व कर सकते हैं दही की चटनी, Baghare Baingan या फिर मिर्चियों के सालन के साथ में भी, जैसे आप लोग चाहे। ज़्यादातर तो इसको दही की चटनी के साथ में ही सर्व करते। तो ज़रूर ट्राई करके देखिए आप लोग इस रेसिपी को। और Baghare Baingan मिर्चियों के सालन की रेसिपी भी मेरे चैनल पर है, इसकी भी लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो ज़रूर ट्राई करके देखिए आप लोग इन रेसिपीज़ को। रेसिपीज़ देखने के बाद में अगर अच्छे लगते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।